साथियों नमस्कार। दीवारों पर, चौराहों पर देवी देवताओं की तस्वीर लगाने का मसला, हालांकि ये मामला जन भावना से जुड़ा है, धार्मिक है, लेकिन चूंकि मामला लीगल है, कानून से बंधा हुआ है, इसलिए आप तक इसकी जानकारी पहुंचाना हमारा फ़र्ज़ है, हमारा दायित्व है। तो आज का वीडियो इसी लीगल टॉपिक पर लेकर के आए हैं और एक हाई कोर्ट ने इस विषय पर बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश जारी किया है। उस आदेश के अपडेट आप तक पहुंचाने के लिए आए हैं। मैं आपका दोस्त Pratik Chaudhari advocate, Chaudhari legal associate से आपका स्वागत करता हूं, आपका वेलकम करता हूं। अब तक जिन हमारे साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नए या पुराने व्यूअर्स जो भी हों, और हमारे अपडेट्स लगातार पाने के लिए बेल का जो आइकन है उसको ऑल पर सेलेक्ट कर लें। इसके साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं, हमारे चैनल पर जो जानकारी दी जाती है वो एक आम व्यक्ति को उसकी जो सहूलियतें हैं, आम व्यक्ति को कानून की जानकारी जो होनी चाहिए, इसके मद्देनज़र हम पूरी कोशिश करते हैं कि एक आम आदमी तक अपनी बात को पहुंचाएं, कानूनी जानकारी को पहुंचाएं। और वे व्यक्ति जो निर्धन हैं उनके लिए सुविधा निःशुल्क है, और वे व्यक्ति जो सक्षम हैं उनके लिए जो सुविधा है वो सशुल्क है, उनसे पैसे भी लिए जाएंगे, शुल्क भी लिया जाएगा। तो अगर आप निर्धन हैं तो निर्धन वाली कैटेगरी में आकर के कुछ आपको व्हाट्सएप पे अपने एविडेंस देने पड़ेंगे निर्धन होने के, तब आपको सुविधाएं दी जाएंगी। और ये थोड़ा कड़वा लग सकता है आपको, और यार इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि कुछ लोग हैं, कुछ मित्र हैं, वो हमारे कमेंट बॉक्स में भी तमाम नेगेटिव कमेंट्स करते हैं, व्हाट्सएप पे भी तमाम लिखते हैं। और ये मैसेज सीधे उन लोगों के लिए है कि आप जो हैं, अगर आपको लगता है कि एक वकील प्रॉपर आपके लिए हो और सारी आपकी लीगल समस्याएं जो हैं उनको देखे, तो इसके लिए आप अपना लीगल एक वकील हायर कर सकते हैं, आपकी समस्याओं को वो देखेगा। हमारा चैनल जो लोग, जो मजबूर और जो मजदूर तबका है, जो कानून की जानकारी उनको नहीं है, उन तक कानून की जानकारी पहुंचाने का काम हम करते हैं। तो उस जानकारी से आप संतुष्ट हैं तो ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए अलग से एक एडवोकेट हो तो उसके लिए आप chaudhari legal associate की फ़ीस चुका करके अपने लिए एक वकील मुहैया करवा सकते हैं। आप हमें बोलेंगे तो आपका मुहैया करवा देंगे। तो आइए ज़्यादा देर ना करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देवी देवताओं का जो मसला है, आप देखते होंगे कभी-कभी किसी जगह पर कुछ लोग, कोई चौराहा है या कोई पॉइंट है, वहाँ गंदगी कूड़ा फेंकना शुरू कर देते हैं, या कुछ लोग वहाँ टॉयलेट यानी पेशाब करना शुरू कर देते हैं किसी भी जगह पर, सार्वजनिक जगह पर। वहाँ कुछ चंद लोग होते हैं, कुछ भले लोग जिनको कहूँगा सामाजिक भले लोग जो होते हैं, जो लड़ाई झगड़ा करना नहीं चाहते, वे उनको रोकने के लिए उनसे लड़ाई झगड़ा, उनसे फसाद नहीं करते हैं। वो एक नया तरीका खोज करके लाए हैं। वे वहाँ पर साफ सफाई करते हैं और एक छोटा मंदिर या देवी देवताओं की तस्वीर वहाँ पर लगा देते हैं। तो अभी अभी बिल्कुल लेटेस्ट मैं आपको केस लॉ बता रहा हूँ। उन्नीस उन्नीस दिसंबर 2022 को दिल्ली हाई कोर्ट ने एक आदेश जारी किया, जिस आदेश में दिल्ली हाई कोर्ट ने स्पष्ट तौर पर एक जनहित याचिका जो एक हमारे साथी जो अधिवक्ता जो हैं उन्होंने लगाई थी, जो गौरांग गुप्ता जिनका नाम है अधिवक्ता का, उन्होंने एक जनहित याचिका दाखिल की दिल्ली हाई कोर्ट में और उन्होंने कहा कि ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 जो है उसका उल्लंघन है। सार्वजनिक जगहों पर पेशाब करने वाली जगहों पर लोग जो है देवी देवताओं की तस्वीर लगा देते हैं, इससे उनको उनकी भावनाओं को ठेस पहुंच रही है और ऐसा उनको नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से ऐसे व्यक्तियों को रोका जाना चाहिए। केवल पूजा स्थल पर ही देवी देवताओं के चित्र या तस्वीरें लगाई जानी चाहिए। कहीं भी कहीं भी ऐसा ना हो कि कहीं भी जिसका मन है वहाँ लगा के चल दे। तो 19 दिसंबर को 2022 में दिल्ली हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर जारी किया इस जनहित याचिका में और इस जनहित याचिका को उन्होंने खारिज कर दिया और दिल्ली हाई कोर्ट ने स्पष्ट शब्दों में कहा कि ये मामला जो है वो भावनाओं से जुड़ा हुआ मामला है और सबको देश में पूजा पाठ करने का अधिकार है। तो इस मामले में ये नहीं कहा जा सकता कि कोई व्यक्ति कहाँ पर पूजा करेगा, कैसे करेगा। यदि कोई व्यक्ति किसी जगह की साफ सफाई करके वहाँ अपनी इच्छा से, अपनी भावनाओं के अनुसार अगर कोई मूर्ति या कोई तस्वीर स्थापित करता है, उसकी पूजा करता है, तो उसको हम नहीं रोक सकते हैं। साथ ही दिल्ली हाई कोर्ट ने एक बात और कही कि ये मामला जो है पीआईएल का ना होकर के पब्लिसिटी इंटरेस्ट इसको बोला कि पब्लिसिटी लेने के लिए ये मामला दायर किया गया है, तो क्यों ना इस पर आ, जो याचिका करता है इन पर जुर्माना लगाया जाए। फिर साथ ही जो है दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है इस ऑर्डर में, क्योंकि याचिकाकर्ता जो है एक युवा अधिवक्ता हैं, एक आने वाले भविष्य के युवा अधिवक्ता, आने वाले भविष्य के जिम्मेदार अधिवक्ता होंगे, तो उनको देखते हुए, अधिवक्ता को देखते हुए फिलहाल हाई कोर्ट ने उनके ऊपर कोई जुर्माना, कोई पेनल्टी इम्पोज नहीं किया है और इस मामले में इस सीधे सीधे ये जो पीआईएल थी इसको खारिज कर दिया है। यानी कि अब कोई भी व्यक्ति किसी भी जगह पर साफ सफाई करके, कोई कूड़े की जगह है उसको साफ करके, या कोई टॉयलेट कोई कर रहा है व्यक्ति वहाँ उसको साफ सफाई करके अगर उस पर अपनी भावनाओं के अनुरूप किसी भी देवी देवता की तस्वीर अगर लगाता है तो वो जायज़ है, वैलिड है, उसको वहाँ से हटाया नहीं जा सकता। तो आज के वीडियो में इतना ही। जनहित याचिका का आदेश बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत विविधताओं का देश है, यहाँ तमाम धर्मों के मानने वाले लोग हैं और तमाम धर्मों के मानने वाले लोग जिसका जहाँ मन होता है वहीं अपने इष्ट की, अपने आराध्य की मूर्ति, तस्वीर या जो भी कुछ है लगा के पूजा करना शुरू कर देते हैं। तो इस लिहाज से ये आदेश बहुत महत्वपूर्ण है। इस तरह से आपको माननीय दिल्ली हाई कोर्ट ने आपकी जो भी पूजा पद्धति है, आपकी पूजा पद्धति के अनुसार आपको आपकी आराधना करने का, आपको आपकी प्रार्थना करने का अधिकार दिया है, जो निश्चित तौर पर भारत जैसे आध्यात्मिक देश में बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला है। तो आज के वीडियो में इतना ही। बने रहिए chaudhari legal associate पर। होगी मुलाकात बहुत जल्द आपसे, तब तक दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।